Jammu chamber of commerce and industry ने अन्य एसोसिएशंस के साथ मिलकर जम्मू में 22 सितंबर को बंद की कॉल दी है। क्या ज़रूरत पड़ी Jammu chamber of commerce and industry को ये बंद की कॉल देने की, और साथ ही में क्या-क्या एप्रीहेंशंस हैं जम्मू के छोटे कारोबारियों को, ये समझने के लिए मेरे साथ हैं Jammu chamber of commerce and industry के अध्यक्ष अरुण गुप्ता जी। अरुण जी, सबसे पहले यही कि 22 सितंबर को आपने बंद की कॉल दी है, ये 22 सितंबर ही क्यों? ये मंडे भी हो सकता था, ये ट्यूसडे भी हो सकता, ये वेडनेसडे क्यों?
देखिए, <clears throat> हमने हमेशा एक कोशिश की है कि हमारा व्यापार जो है कभी बंद ना हो। हमने हमेशा को, कोशिश की है कि जब दुकानें बंद थी तो हमारी कोशिश होती थी कि इसको किस तरह से खोला जाए। हम लोग जो हैं गवर्नमेंट के साथ इसी इशू को लेते थे। गवर्नमेंट हमारी बात मानती भी थी, मैं ये नहीं कहता, लेकिन हालात ऐसे बन गए हैं कि पिछले, देखिए, पिछले सात महीने से लगातार जिस तरह से हमारे जम्मू के ट्रेड को डिस्टर्ब किया जा रहा है। जम्मू के ट्रेड मैं इसलिए कह रहा हूँ कि कुछ ऐसे ट्रेड हैं जो सिर्फ कश्मीर में हैं, कुछ ऐसे ट्रेड हैं जो सिर्फ जम्मू में हैं। जम्मू के ट्रेड मैं सबसे पहले कहूँगा वाइन वालों को डिस्टर्ब कर दिया, उसके बाद इन्होंने बार और रेस्टोरेंट। जब हम लोग बात करते हैं दफ़ा 370 हटने के बाद या 35 हटने के बाद, वन नेशन वन लॉ, तो उन पे लॉ जो है इम्प्लीमेंट क्यों नहीं होता जो नेशन का है? ऑल ओवर कंट्री जो है उसमें एक ही चीज़ है कि आपको वन टाइम एनओसी लेनी है, उसके बाद हर साल आपको लाइसेंस रिन्यूअल करवाना है। और हमारी जो एलजी गवर्नमेंट है, आज उन्होंने सारा सिस्टम चेंज कर दिया। आज उनको और, और एनओसी जो है हर साल लेने की बात करते जा रहे हैं। मैं हैरान हूँ अभी कि वो बेचारे इतने परेशान हैं, इतने दुखी हैं कि क्या कहें। उनके भी परिवार हैं, उनके भी इन्वेस्टमेंट है, उनके भी कितने ऐसे लोन होंगे जिनको चुकाने में उम्रें निकल जाती हैं। अभी वहाँ से निकले ही नहीं। मैं, मैं पिछले डेढ़ महीना पहले चीफ सेक्रेटरी को मिला, अभी कि मुझे बड़ी देर के बाद, मैंने बड़ी देर कोशिश की और डेढ़ तीन महीने के बाद या ढाई महीने के बाद मुझे मौका मिला उनसे मिलने का। मैंने एक इशू रखा बैंक्वेट हॉल का। मैंने कहा आपने वहाँ 25 की कैपिंग की है, अब मुझे बताइए आज कोई भी फंक्शन हो रहा है, एलजी साहब के फंक्शन हो रहे हैं, और मुझे लगता है कि फंक्शन करना ज़रूरी होता है। अगर आप किसी को फैसिलिटेट करना चाहते हैं, बाहर से हमारे मेंबर पार्लियामेंट आए, सभी ने फंक्शन किए, तो उसमें मुझे नहीं लगता है कि ढाई सौ से तीन सौ से कम वहाँ पर गैदरिंग हुई होगी। अब हुआ क्या, इन्होंने पिछले डेढ़ मतलब पाँच महीने से तो वो कर ही रहे हैं सफ़र। उस दौरान में कोरोना भी था, लगता था कि नहीं खुलने चाहिए, लेकिन अब दो महीने से जब सारे ट्रेड जो हैं जिनको आप परमिट कर रहे हो, उसके बाद बैंक्वेट हॉल को क्यों नहीं?
आपको ये बात समझ में आनी चाहिए कि एक बैंक्वेट हॉल नहीं है, एक चालीस कनाल का बैंक्वेट हॉल जिसमें आप 25 लोगों को अलो कर रहे हो, यानी कि डेढ़ कनाल में आप एक व्यक्ति को अलो कर रहे हो, ये बात समझ में नहीं आनी चाहिए।
अरुण जी, परसेप्शन जो लोगों में जा रही है वो ये है कि रिलायंस का स्टोर्स है वो जम्मू आ रहे हैं, वही एक कारण है जिसकी वजह से जो छोटा कारोबारी है परेशान हो गया है। तो अब Jammu chamber of commerce and industry जो है वो ये कह रहा है कि ये सब कुछ चलेगा नहीं। क्या मामला केवल रिलायंस स्टोर्स का है या ये जितने अभी तक मामले बने हैं ये सारे छोटे छोटे मामले बनते बनते अब इतनी बड़ी बात हो गई है कि Jammu chamber of commerce and industry को फाइनली कहना पड़ा कि अब इससे ज़्यादा नहीं?
बिल्कुल आपने सही बात कही, एक के साथ दूसरा, दूसरे के साथ तीसरा, तीसरे के साथ चौथा। अब देखिए, मैं रिलायंस की बात मैं बाद में करता हूँ, सबसे पहले मैं बात करूँगा दरबार मूव की। दरबार मूव एक ऐसा इशू है जिसके साथ सिर्फ और सिर्फ ट्रेड नहीं जुड़ा है, उसके साथ सिर्फ और सिर्फ जो एम्प्लॉइज़ जो हैं, जो यहाँ से यहाँ शिफ्ट होंगे, यहाँ से वहाँ शिफ्ट होंगे, वो नहीं जुड़े हुए। हमेशा देखिए, उन्नीस सौ अट्ठासी उनानवे की मैं बात करूँगा, जब उस समय फारूक अब्दुल्ला साहब चीफ मिनिस्टर थे तो उन्होंने एक एसआरओ निकाला जिसके तहत उन्होंने कहा जी अब दरबार मूव नहीं होगा और कश्मीर में रहेगा। जम्मू में 23 दिन यहाँ पर हड़ताल हुई, जिसमें बार अपना chamber of commerce and industry और उसके साथ साथ बीजेपी, इन्होंने 23 दिन जो है जम्मू को कंप्लीट बंद रखा और अल्टीमेटली उनको अपने फैसले को हटना पड़ा उस फैसले से। अब हालात ये हैं, उसकी भी बात करिए, दरबार मूव का अभी तक ये क्लैरिटी नहीं आ रही। ये कहते हैं जी हमने 200 करोड़ रुपया जो हमारा यहाँ से शिफ्टिंग का होता था, मान लिया ई, देखिए ई यहाँ पर ई डॉक्यूमेंटेशन हो गई, बड़ी अच्छी बात है, उसमें हमें कोई परेशानी नहीं। लेकिन दरबार मूव के बारे में आपको मैंने डेढ़ महीना पहले कहा, आप क्लैरिटी तो दीजिए, लोग चाहते हैं कि पता लगे हमें कि क्या है क्या नहीं है।
अरुण जी, आप खुद ही कह रहे हैं कि अब जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी बन चुकी है, जो कानून पूरे देश में है वही कानून जम्मू कश्मीर में भी है। ये दरबार मूव की प्रथा, ये सिविल सेक्रेटरीट का मूव होना, ये देश भर में और कहीं तो देखने को मिलता नहीं है। तो अब जम्मू में अगर इसे ख़त्म भी किया जा रहा है तो एक जस्टिफिकेशन तो यही हो सकती है, जो कहीं और नहीं वो जम्मू कश्मीर में क्यों?
आप इस बारे में मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, ये जम्मू और कश्मीर यूटी है, जम्मू अलग से है, यहाँ पर डोगरों का वास है, इसके साथ और जो कम्युनिटीज़ हैं, जैन हैं, सिख हैं, ये यहाँ पर वो भी सब डोगराज हैं। और कश्मीर में आज हालात ये है कि 98% जो हैं वहाँ पर मुस्लिम हैं। तो आप ये चाहते हैं कि जो वहाँ का मुस्लिम है वो वहाँ पर ही रहे, जम्मू में आकर के यहाँ के डोगराज हैं, हैं जो सिख कम्युनिटी के लोग हैं, जैन समाज के लोग हैं, जो और भी लोग हैं, उनके साथ ना मिलें। तो इसका मतलब ये है कि हमने कहीं ना कहीं कंसीडर कर लिया कि अब मुस्लिम अलग से रहेंगे और डोगरे अलग से रहेंगे। क्या ऐसी सिचुएशन आने की? और उससे जो जम्मू कश्मीर की ड्यूटी का एक स्वप्न, जो दफ़ा 370 हटने के बाद हम जो हैं, ये हमारी सोच, हमारे प्रधानमंत्री की सोच कि ये जो है कश्मीर जो है ये हमारा एक पार्ट बन गया।
जो हम लोग, जो पिछली गवर्नमेंट्स कहती थी कि नहीं जी हमारा स्पेशल स्टेटस है, वो चीज़ें ख़त्म हो गई। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं तो ये सोच के चलना पड़ेगा ना कि क्या हम लोग जो हैं वहाँ पर ऐसा सिस्टम बना देना चाहते हैं कि वहाँ के लोग वहीं रहें। तो फिर क्या हुआ, भाईचारे का क्या हुआ? हमारा जो ट्रेड यहाँ पर चलता है उनके आने से, देखिए उनके साथ जो व्यापारी आते हैं, जो उनके सर्विस के लोग आते हैं, एम्प्लॉयज़ आते हैं, उनके साथ उनकी फैमिली यहाँ पर शिफ्ट करती है। उसके साथ कितने ट्रेड जुड़ते हैं, ट्रांसपोर्ट में आते हैं वो जुड़ता है, उसके बाद कहीं शॉपिंग में जाते हैं, कहीं रेंटेड जगह लेते हैं, वो उनके साथ जुड़ती है। कुछ लोग जो हैं आज की डेट में जो बहुत हमारे बुज़ुर्ग हैं, उन्होंने उनके घरों में शायद बच्चे नहीं होंगे या आगे पीछे होंगे, तो वो डिपेंडेंट हैं कि चलो जी कोई आएगा हम रेंट ले लेंगे, रेंट पे अपना कमरा दे देंगे तो पाँच सात दस हज़ार रुपया हमें मिल जाएगा ताकि हमारी रोज़ी रोटी चलती रहेगी। तो इन सारी चीज़ों का उस चिंता किसने करनी है? ये चिंता जो है ये गवर्नमेंट को होनी चाहिए कि हम लोग जो हैं कोई चीज़ डिस्टर्ब करने लगे हैं, उसमें जो लोग डिस्टर्ब हो रहे हैं उनके लिए हम लोग क्या सोच सोच रहे हैं। अब आपने जियो मार्ट की बोली आपने, रिलायंस, पहली बात तो ये है कि रिलायंस जो है उसको इन छोटे कामों में पड़ने की ज़रूरत कहाँ पड़ रही है। मुझे नहीं लगता है कि कितने जीरो उसके पास हैं, ये बात तो मुझे नहीं लगता है कि कहाँ तक भूख है, पेट तो उतना ही है। हाँ मतलब उनका बाप भी मोटा है और बेटा भी उसी कैटेगरी का है, लेकिन मुझे लगता है कि जो मिसेस वो हैं, क्या नाम है उनका, अंबानी, तो वो तो थोड़ा समझ सकते हैं कि हमें वो ट्रेड करने चाहिए जिसमें जो छोटा व्यापारी है कहीं वो ना हर्ट हो जाए, उनकी रोज़ी रोटी बंद ना हो जाए। आप बनाइए, कुछ भी बनाइए, आप कुछ भी एक्सपोर्ट करिए, कोई ऐसा ट्रेड करिए जिससे आप बाहर के मुल्कों में जा कर के और और भी ज़्यादा आप ट्रेड कर सकें, आपकी इनकम जो है और बढ़ जाए। लेकिन जो छोटे छोटे व्यापारी हैं यहाँ के, यहाँ पर पचास यहाँ पर इन्होंने आउटलेट के लिए परमिशन दी है, कश्मीर में इन्होंने तीन के लिए दी है, वो क्यों? और उसके बाद अगर आप जाएं, आपको ये बात भी समझ होनी चाहिए कि यहाँ पर छोटा छोटा व्यापारी जो है वो बीस हज़ार है, जो सिर्फ जम्मू सिटी की बात करूँ मैं मैं बाहर की बात नहीं कर रहा, जो इस ट्रेड के साथ जुड़ा हुआ है। और इस जो इस जो स्टोर हैं यहाँ पर आपको मेडिसिन भी मिलेगी, सारी मेडिसिन शॉप्स जो हैं वो डिस्टर्ब हो जाएंगी।
लेकिन अरुण जी, जब 370 को डाइल्यूट किया गया था और साथ ही में जम्मू कश्मीर को यूनियन टेरिटरी बनाया गया था, तो कहा तो यही गया था कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट आएगी, प्राइवेट कारोबारी आएगा, वो अपना काम जो है वो जम्मू कश्मीर में करेगा। तो वही प्राइवेट इन्वेस्टमेंट तो आ रही है, यहाँ पर मार्ट्स खुलेंगे तो उन्हीं मार्ट्स के अंदर तो जम्मू कश्मीर के लोगों को भी एम्प्लॉयमेंट मिलेगी। अगर वो मार्ट्स खुलेंगे उसमें जो तनख्वाह उन लोगों को मिलेगी वो हो सकता है तनख्वाह वो नॉर्मल किसी दुकान पर जब सेल्समैन का काम कर रहे हैं तो उससे ज़्यादा मिले। तो इसे एम्प्लॉयमेंट के एंगल से देखा जा सकता है या फिर इसे अनएम्प्लॉयमेंट के एंगल से देखा जा सकता है कि जो छोटे कारोबारी हैं उनका कामकाज बंद हो जाएगा, क्योंकि कहा तो यही कहा गया था कि
दो चीज़ें दो चीज़ें जो है ना उसमें मैं थोड़ी सी क्लैरिटी लाना चाहूँगा।
पहली बात तो ये कही गई कि जो भी इन्वेस्टमेंट आएगी वो यहाँ लोकल लोगों को डिस्टर्ब नहीं करेगी। हम लोग यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट जनरेटर की बात कर रहे हैं, जनरेशन की बात कर रहे हैं कि भाई इसको एम्प्लॉयमेंट जनरेट कैसे की जा सकती है। हम इसकी बात तो कर ही नहीं रहे कि यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट कैसे जनरेट की जा सकती है। सोच तो ये होनी चाहिए गवर्नमेंट की कि आप कुछ भी करिए, आप बाहर से इन्वेस्टमेंट लाइए। अट्ठाईस हज़ार चार सौ करोड़ रुपए का पैकेज जो है हमारे प्रधानमंत्री ने दिया। मैं एलजी साहब की स्पीच सुन रहा था, उन्होंने कहा जी 1200 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट जो है वो जम्मू में आ गई है और 11000 करोड़ रुपए की जो बारह हज़ार की यहाँ आई है और 11000 करोड़ रुपए की कश्मीर में आ गई है। मतलब जो लोग इनको फ़ोन के फ़ोन पे ये बोलते हैं कि हाँ जी हम लोग जो हैं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, वो भी उसको भी रिटर्न में आ जाता है। ठीक है, अब ये देखिए यहाँ पर जगह लैंड कहाँ है, प्राइवेट लैंड है, वहाँ पर कितनी प्रॉब्लम्स हैं कि यहाँ का महाजन जो है, खत्री जो है, सिख जो है, जैन समाज जो है, ये जगह नहीं ले सकता एग्रीकल्चर, उसको कैसे वो लैंड यूज चेंज होगा, वो तो इंडस्ट्री लगा ही नहीं सकता। लोकल लोगों के लिए ये लोगों इन लोगों की सोच क्या है? और मैं ये कहूँगा कि आप बाहर से इन्वेस्टमेंट वो लाइए जिससे जम्मू के लोग जो हैं उसको एम्प्लॉयमेंट मिले, ना कि यहाँ के लोग जो हैं वो टोटल डिस्टर्ब हो जाएं। हमें नहीं, हमें ये शौक़ नहीं है कि हम किसी की चीज़ का, हर चीज़ का हम विरोध करें। क्यों विरोध करें? अगर हमारे लोगों के लिए, देखिए आपने कहा, हम मैं कह, मैं कहता हूँ कि एक हज़ार लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल जाएगी, तो बीस हज़ार जो फैमिलीज़ डिस्टर्ब होंगी उनके साथ कितने लोग जुड़ते हैं वो नहीं सोचना ना, वो गवर्नमेंट का काम है सोचना कि पहले हम लोग अगर किसी को डिस्टर्ब करने लगे हैं तो उसको रिहेबिलिटेशन कैसे, रिहेबिलिटेट कैसे किया जा सके, उसकी चिंता गवर्नमेंट को पहले होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं जो समझने की ज़रूरत है। और जम्मू को जिस तरह से डिस्टर्ब किया जा रहा है, मैं कहता हूँ कि अगर आपको लगता है आप अपने डिसीज़न जो हैं उसको जस्टिफाई करिए ना, टेबल पे करिए ना, हमें भी बताइए। अब लोग देखते हैं कि यार चैम्बर चैम्बर की बात नहीं सुनते, ऐसा नहीं है बात नहीं सुनते, लेकिन हर चीज़ हमारी सुनी जा रही है, हर लेवल पे सुनी जा रही है। लेकिन जो जो अपर लेयर है, यहाँ से ये जो हमारे ट्रेड डिस्टर्ब हो रहे हैं, वहाँ हमारी सुनवाई नहीं है, वो हमारे साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है। एलजी साहब हैं, मैंने पांच बार उनको रिप्रेजेंटेशन भेजी है, नहीं मिलेंगे कोई दिक्कत नहीं, मुझे ना कोई फ़िक्र नहीं है, मैं किसी के साथ मिलने के लिए मैं उतावला हूँ ऐसा कुछ नहीं है। मैंने अटल बिहारी वाजपेयी के साथ खाना खाया है, आडवाणी जी के साथ खाना खाया है, मैंने बाला साहब देवरस जो संघ के सरसंघ चालक थे उनके साथ खाना खाया है, रज्जू भैया के साथ खाना खाया है। मुझे ये इन चीज़ों का नहीं शौक़ है कि मुझे कोई बुलाएगा, अपने साथ बिठाएगा, मुझे किसी के साथ चाय पीनी है, किसी के साथ खाना खाना है।
मैंने मोदी जी के साथ भी मैंने खाना खाया है, आपको बता देता हूँ। मुझे इन लोगों की चिंता नहीं है, मुझे फ़िक्र है जम्मू के इस चीज़ की कि जम्मू में जो कुछ आज कुछ हो रहा है, जम्मू 75 साल से एक नेशनलिस्ट धारा में बैठे हुए हैं जम्मू के लोग, और सिर्फ और चिंता यही करते हैं कि हम पाकिस्तान जिंदाबाद वाले जो हैं उनको, जो इस तरह के लोग आएँ, किस तरह से उन लोगों को यहाँ से हम बाहर निकाल सकें। आज बीजेपी के लोग भी अगर बात करते हैं कि जो लोग पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं उनके लिए स्थान जो है वो बॉर्डर पार है। हमारी भी यही सोच है, हम सभी जो जम्मू के लोग हैं इसी सोच के लिए चल रहे हैं। लेकिन हो क्या रहा है कि कहीं ना कहीं जो आज की जो लीडरशिप है उनकी भी सुनवाई नहीं हो पा रही। वजह क्या है, वजह खुद ही जानते होंगे, क्योंकि वो भी देख रहे हैं कि जम्मू के जितने भी ट्रेड हैं उनको आहिस्ता आहिस्ता, देखिए बालमार्ट जहाँ पर आया, बालमार्ट के पास जो लाइसेंस था वो था बी टू बी। अब बी टू बी लाइसेंस है तो भाई आप बिज़नेस टू बिज़नेस करिए ना। आपने डॉक्टर्स को भी कार्ड दिया है, इंजीनियर्स को भी दिया होगा, जो आपके जो प्रेस वाले हैं उनको भी दिया होगा, सिविलियंस को भी दिया होगा, तो क्यों किसी ने नहीं पूछा? मैंने अपनी तरफ से, जब मैं सेक्रेटरी जनरल था चैम्बर में, मैंने रिप्रेजेंटेशन भेजी थी और मुझे अश्योर किया गया था कि इस पर कोई ना कोई एक्शन होगा, लेकिन एक्शन नहीं हुआ। और ये पहली बार था इस बार जब ये कोरोना में सब दुकानें बंद थी और बालमार्ट ने जब काम शुरू किया, वहाँ पर मेरी टीम गई, वहाँ पर बैठ करके डीसी साहब ने वहाँ पर टीम भेजी, मैंने उनसे बात की, मैंने कहा ये चलेगा तो फिर कल से कुछ और होगा। और डीसी साहब जो हैं, मैं कहता हूँ कि उनका इतना क्विक एक्शन था, इमीडिएटली उस वालमार्ट को सील किया गया। तो ये अगर बाकी चीज़ें जो हैं डिस्टर्ब होंगी ना, फिर भी ये चलते रहेंगे। अगर नाइट कर्फ्यू भी है इनके लिए तो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन है, इनको थोड़ा कोई रोक सकता है। जब इनको लाइसेंस है कौन रोकेगा इनको? तो मेरा ये मानना है इससे लोग डिस्टर्ब होंगे, छोटे व्यापारी डिस्टर्ब हो जाएंगे और ऑलरेडी जो है इश्यूज़ इतने हैं हमारे कोरोना की वजह से, हम लोग कहीं ना कहीं हम सोच रहे थे कि भाई कोरोना है तो हमारे लोग जो हैं उन, हम उनकी चिंता कर रहे थे कि उनको परेशानी नहीं आनी चाहिए। जिस तरह का आज माहौल है, बहुत सारे लोग जो हैं इस दौरान में हमसे बिछड़ गए, चले गए, कुछ पारिवारिक लोग, कुछ दोस्त लोग, कुछ हमारे मेंबर्स। तो हमें ये लगता था कि यार हमें इस दौरान में कुछ नहीं करना चाहिए, लेकिन आज पानी सिर से ऊपर जा रहा है और मुझे लगता है कि आज जम्मू जो है बिल्कुल खड़ा है। और आने वाले दिनों में, अभी तो एक प्रोटेस्ट हमारा बंद है 22 को।
कितनी एसोसिएशन इस बंद में आपके साथ हैं?
आपने शायद देखा नहीं होगा, मेरे ख्याल में कोई ऐसी बाज़ार एसोसिएशंस, जम्मू की पूरी बाज़ार एसोसिएशंस जो हैं वो हमारे साथ बैठे हुए थे। और इसके अलावा और भी जो ट्रेड हैं, डिफरेंट ट्रेड्स के लोग, वो भी हमारे साथ बैठे हुए थे। और आने वाले दिनों में ये तो एक प्रोटेस्ट बंद है, आने वाले दिनों में हम लोग सबको मिल कर के, क्योंकि मेरी, मुझे लगता है कि बाहर जो है वो भी इस बारे में, क्योंकि हमारी जो फाइट हमेशा हुई है, कभी भी हमारी फाइट हुई है, हमारी इकट्ठी हुई है, और उसमें जो सिविल सोसाइटीज़ हैं हमने उनको भी इन्वॉल्व किया है। आने वाले दिनों में आप देखेंगे, ये तो एक प्रोटेस्ट हमारा बंद है, और अगर ये चीज़ें नहीं रुकी तो एक बड़ा आंदोलन जो है जम्मू की जनता, सिर्फ चैम्बर नहीं, जम्मू की जनता, सिविल सोसाइटी के लोग, बाहर के लोग और डिफरेंट पार्टीज़ जो हैं वो भी हमारे साथ मिल कर के सहयोग से हम लोग जो है एक एजिटेशन जो है उसके लिए सब तैयार हैं। आने वाले दिनों में आपको चेंज मिलेगी।
जी, आखिर में, क्योंकि ये जो बंद है ये आपने वेडनेसडे को रखा है, क्या आपने मौका दिया है सरकार को कि आपके पास दिन है चार पाँच, आप आएँ टेबल पर बैठकर हमसे बात कर लें? अगर आप बात करते हैं तो हमें बंद करना नहीं पड़ेगा, या फिर नहीं तो आप मंडे को भी रख सकते हैं।
देखिए, कुछ चीज़ें हैं मैं आपको बता देता हूँ। कुछ ट्रेड जो हैं, जब हमने इसके बारे में विचार किया, कुछ ट्रेड जो हैं, जो हमारी हम एक मीटिंग हुई, मैंने अपनी तरफ से कॉल नहीं दी है। मैं आपको ये बात बताता हूँ, हम लोग जो हैं हमेशा ये सोच करके चलते हैं कि हमारे जो लोग हैं, डिफरेंट एसोसिएशंस के लोग हैं, डिफरेंट ट्रेड के लोग हैं, हम उनसे राय लेते हैं। मैंने उनसे राय ली, मैंने उनको सबको बुलाया, मैंने कहा आप अपनी राय बताओ कि मुझे क्या करना चाहिए। तो उनकी तरफ से ये था कि एक प्रोटेस्ट बंद जो है ये हमारी तरफ से बनता है। आहिस्ता आहिस्ता हर ट्रेड को डिस्टर्ब किया जा रहा है। उसमें एक चीज़ जो है उभर करके सामने आई कि कुछ ट्रेड हैं उनको हमें चार पाँच दिन छः दिन का पहले टाइम देना पड़ता है। फ्रूट मंडी का, सब्जी मंडी का, हलवाई एसोसिएशंस का, इन सब की तरफ से हमें था, बेकरी वाले हैं, तो हमारी हमारी सोच इतनी ही थी कि इन लोगों का ज़्यादा नुकसान नहीं होना चाहिए। और उन्होंने जब हमें कहा कि आप हमें पाँच दिन का टाइम दीजिए, हमने उसी के लिए किया है। बाकी ये बंद जो है ये कोई नहीं रोक सकता, ये बंद होगा ही होगा। और ये एक प्रोटेस्ट, मैंने कहा ना, प्रोटेस्ट बंद है, जो हमें जिस तरह का बिहेव जो है वो हमारे साथ हो रहा है। तीन सौ मेंबर पार्लियामेंट जाते हैं जम्मू कश्मीर यूटी में, जम्मू कश्मीर यूटी में तीन सौ मेंबर पार्लियामेंट आते हैं और एक भी मेंबर पार्लियामेंट ऑफिशियली ऑफिशियली मैं कहूँगा, ऐसे तो आनंद शर्मा साहब यहाँ पर आए थे, बीजेपी बीजेपी के राकेश सिन्हा साहब आए थे, हमने उनके सामने भी बात रखी थी और वो भी हैरान हुए कि यार ये क्यों हो रहा है। तो मेरा मानना ये है कि ये जो एक डिस्क्रिमिनेशन जो है वो जम्मू के साथ हो रहा है, हम उसके खिलाफ खड़े हैं और आगे भी खड़े रहेंगे, बिना डरे बिना झुके।
और बाकी हमने इमरजेंसी जो है, मैंने उसमें भी जेल में रहा हूँ, मुझे किस किसी की चिंता, मुझे कोई नहीं डराएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपने साफ तौर पर सुन लिया, Jammu Chamber of Commerce and Industry और अन्य जितनी बाजार एसोसिएशन जम्मू की हैं, मिलकर उन्होंने सितंबर 22 यानी कि बुधवार को बंद की कॉल दी है। और जैसा कि इन्होंने बताया कि मामला केवल रिलायंस स्टोर्स का नहीं है, बल्कि जिस तरीके से अलग अलग कारोबारी परेशान हैं, अलग अलग कारोबारियों का कारोबार जो है वो सफ़र कर रहा है और जो फैसले सरकार ले रही है उसमें क्योंकि स्टेक होल्डर से बात नहीं की जा रही, ये कारण बताए हैं जिस वजह से ये बंद देने की ज़रूरत पड़ रही है।